स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे Solar hydrogen panels के बारे में। तो आइए इसे समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए ज़रूरत क्या है। ज़रूरत यह है कि हमारे पूरे इंडस्ट्री में, पूरा जो समाज चल रहा है, इसको बहुत ज़्यादा डिमांड होता है हाइड्रोजन का। और मैं सिर्फ इंडस्ट्री का बात कर रहा हूँ, बाकी चीज़ तो आप छोड़ ही दीजिए कि मतलब हाइड्रोजन से आप गाड़ी चलाएंगे, प्लेन चलाएंगे, हुल्लू लुल्लू करेंगे, वो आप हटा दो। लेकिन मेन इंडस्ट्री की अगर बात करते हैं, बम बम डिमांड होता है उसमें, ये समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे चाहे वो अमोनिया हो, मेथनॉल का प्रोडक्शन हो, मेटल के प्रोडक्शन हो, फूड इंडस्ट्री में यूज़ हो, सेमीकंडक्टर technology में यूज़ होता है। तो समझिए हाइड्रोजन का खपत होता है, कंटिन्यूसली खपत होता रहता है, तो समझना बहुत ज़रूरी है। और अभी के टाइम में जितने भी हाइड्रोजन की सप्लाई हो रही है, जो ये सारी इंडस्ट्री को चला रही है, चाहे वो आपका फर्टिलाइज़र हो चाहे फूड हो, ये सब आ रहा है हम लोग का सी एन जी से, यानी कि कंप्रेस्ड नेचुरल गैस से हम लोग जनरली निकालते हैं, नेचुरल गैस भी कह सकते हैं, यानी कि सी एच फोर थे, सी एच फोर मीथेन से हम लोग बनाते हैं, उसे स्टीम रिफॉर्मिंग करते हैं, यानी कि एक तौर समझिए गर्म माहौल में उसे स्टीम का इस्तेमाल करके उसे तोड़ देते हैं। अब बात है उससे कार्बन डाइऑक्साइड निकल ही जाता है, सी एच फोर में जो कार्बन था वो निकल ही जाता है बाहर, तो कार्बन डाइऑक्साइड की पॉइजनिंग ऐसे ही होते रहती है एटमॉस्फेयर में। मतलब समझ लीजिए कहने को आप हाइड्रोजन यूज़ कर रहे हो, लेकिन सोर्स गंदा है तो हाइड्रोजन क्लीन नहीं है, बस आपको दिख नहीं रहा कि उसका कार्बन डाइऑक्साइड क्या है। तो उसका कार्बन डाइऑक्साइड किसी प्लांट में ऐसे निकलते रह रहा है और आपके पास क्लीन हाइड्रोजन आ रहा है, लेकिन हाइड्रोजन प्लैनेट के लिए अभी भी साफ नहीं है, क्योंकि मेजॉरिटी जितना भी आप हाइड्रोजन खरीदेंगे 95% चांसेस होंगे कि वो शांति से यहीं से आया, क्योंकि और कोई भी इतना कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है। क्या हम लोग पानी से हाइड्रोजन निकाल सकते हैं? आराम से। ऐसा करते क्यों नहीं? लुट जाएंगे। तो बात वही रहता है। और हम लोग को चाहिए क्लीन हाइड्रोजन। ऐसा नहीं कि कहने को हाइड्रोजन है वो सिर्फ वाटर निकलता है, लेकिन पता चला भैया कार्बन डाइऑक्साइड का आप गैस ऑयल से कार्बन डाइऑक्साइड निकाले ही जा रहे हो। तो ये बहुत बड़ा ज़रूरत है। हमें सिर्फ इंडस्ट्री पे फोकस कर रहा हूँ, बाकी चीज़ आप हटा दो। हमें हाइड्रोजन का मतलब बम बम ज़रूरत है, समझना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ ऐसा नहीं है कि मॉडर्न है, रिन्यूएबल है, वैसा नहीं, इंडस्ट्री में ज़रूरत है। तो बात है कि सपना क्या है? सपना ये है कि हम लोग वो चाहते हैं जो प्लांट के पास है। तो प्लांट के पास है क्या? प्लांट के पास ट्रिक ये है ना कि अगर उसे वाटर दिया जाता है और सनलाइट दिया जाता है, वो सीधे स्प्लिट कर देता है, हाइड्रोजन निकाल लेता है। तो यही है सबसे बड़ा टारगेट जो हम लोग को चाहिए कि पानी लो, सनलाइट लो, कुछ भी, कोई भी हमारा मैजिकल मशीन हो, बस हो जाए, जैसे कि प्लांट करता है। तो अभी हम लोग के पास वो नहीं है। हम लोग चाहते हैं, जैसे हम लोग कहते हैं Photohydrogen चाहिए। तो Photohydrogen होता है, इसमें कई सारे लोग अलग अलग तरीका बताएं, जैसे कि घूम फिर के सब लोग आ रहे हैं कि भैया हमें बायोलॉजिकल एंजाइम्स का इस्तेमाल करके करना होगा, क्योंकि फोटोसिंथेसिस जो है उसके अंदर ये समझिए हाइड्रोकार्बन निकल सकता है। तो हम लोग को हाइड्रोकार्बन नहीं चाहिए, अगर हाइड्रोजन ही खुलना चाहिए तो एंजाइम का एक स्टेप पीछे आना होगा। तो वही एंजाइम्स ऐसे ऐसे आते हैं बायोलॉजिकल इकोसिस्टम में, जिसका इस्तेमाल करके पानी, सनलाइट इक्वल्स हाइड्रोजन। अभी हम लोग उसको पूरा अच्छा से नहीं कर पाए, सिर्फ लैब में हो पाता है। तो इस तरह का लैब में आपको एक्सपेरिमेंट में मिल जाएगा। और एक और ट्रिक होता है कि अगर अल्ट्रावायलेट का स्पेसिफिक वेवलेंथ आपको मिलता है, उसे आप अगर वाटर में डालते हैं तो वो वाटर को स्प्लिट कर देता है, तो उसे हम लोग कहेंगे Photohydrogen.
फिर दूसरा हो गया जो मेरा पर्सनल फेवरेट है वो थर्मोलिसिस, यानी कि पानी को आप भूंज देते हो। पानी है क्या एंड में? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। क्या होता है अगर आप हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की शादी कराते हो? वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन बनाता है, यानी कि गर्मी देता है। तो केमिस्ट्री में जितने चीज़ होते हैं वो दोनों वे होता है, वन वे भी होता है, बैक वे भी होता है। तो क्या होगा अगर आप पानी को लेते हैं और उसे भूंज देते हैं, जैसे कि एक बड़ा सा पानी का आप लिया उसे सोलर कॉन्सेंट्रेटर से भूंज देते हैं, क्या होगा? पानी स्प्लिट कर जाएगा। अगर कैटलिस्ट रहता है तो पानी स्प्लिट कर जाएगा। जैसे कि आप लोग कई बार सुनते होंगे चेरनोबिल में पानी बूम हो गया। पानी कैसे बूम हो सकता है? बात है पानी था, उसमें आपने गलत मेटल का अगर यूज़ कर दिया, वो मेटल जो है अगर हाई टेम्परेचर में वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो वाटर को स्प्लिट कर देगा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बना देगा। अब वहाँ पे आपके पास पानी नहीं, वहाँ पे आपके पास बूम गैस है, वो बूम हो जाएगा। फुकुशिमा में भी यही हुआ कि पानी बूम हो जाता है अगर उसमें कुछ कुछ कैटलिस्ट हैं जो आप पीरियोडिक टेबल में पढ़ेंगे, वो सब कैटलिस्ट हैं, अगर वो कैटलिस्ट है और हाई टेम्परेचर है, पानी बूम हो जाता है। तो यही इसी को हम लोग कहते हैं थर्मोलाइसिस। तो थर्मोलाइसिस भी हम लोग करना चाहते हैं। तो अगर कोई आपसे पूछे कि कॉन्सेंट्रेटेड सोलर का सबसे बेस्ट आउटकम क्या हो सकता है, तो वही हो सकता है, भैया पानी डालो और दूसरा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन हाई प्रेशर में निकलने लगेगा। तो ये सपने हैं हमारे। क्या ये सब चीज़ कर सकते हैं? हाँ, कर सकते हैं। क्या ये सबसे इंडस्ट्री चला सकते हैं कि हाँ भाई देश का हाइड्रोजन का इतना खपत है हम लोग बना सकते हैं? नहीं, अभी वहाँ पे नहीं है। तो ये समझना जरूरी है। फिजिक्स मना नहीं कर रहा है, फिजिक्स बोल रहा है हाँ भाई बना सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बस हमारे पास इंजीनियरिंग उस लेवल पे नहीं, इकोनॉमिक्स तो छोड़ दी, इंजीनियरिंग ही नहीं है कि लार्ज स्केल पे देश का खपत पूरा किया जा सके। तो अब बात करते हैं, अभी एक नया चर्चा में आया है टॉपिक जिसे कहते हैं Direct Air Electrolysis. इलेक्ट्रोलाइजर्स हम लोग आदम जमाने से बना रहे हैं, उसी के बेसिस पे चांद पे गया गया था, क्योंकि उसमें भी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का इस्तेमाल करके इलेक्ट्रोलाइसिस से बैटरी बनाया गया था, मतलब उस टाइम वही लॉजिकल था तो यूज़ करते थे। तो technology पुराना है, लेकिन बात है कि पानी कहाँ से लाएंगे? तो क्या होगा अगर पानी का स्टेप को हटा दें, आप पानी को ऐसा करो तो हवा से ही पानी निकाल लो। तो अगर आपको पता है हवा के बारे में, तो हवा में क्या क्या होता है? हवा में होता है आपका हाँ, ये होता है नाइट्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, थोड़ा सा आर्गन होता है, इधर उधर अदर गैसेस होते हैं और वाटर वेपर होता है, तो यानी कि ह्यूमिडिटी होता है। अगर आप ह्यूमिडिटी से डायरेक्ट काम करने लगे तो पानी का स्टेप खत्म हो जाता है कि भैया मेरे पास सेल है और हवा है, काम खत्म सर, हो गया सर, आपका आराम से हाइड्रोजन निकल जा रहा है। ये हम लोग चाहते हैं। तो इससे डिस्टिल्ड वाटर का एक इकोसिस्टम बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जो मैं बार बार क्लियर करता हूँ। अगर हाइड्रोजन से आप देश चलाने का बेवकूफ़ी किए, इतना ज़्यादा वो पानी पिएगा कि वो देना पॉसिबल नहीं। क्यों? क्योंकि उसको सिर्फ पानी नहीं देना कि समुद्र का पानी निकाल के उसको दे दिया, वैसा नहीं दे, सारे इलेक्ट्रोलाइजर स्वाहा हो जाएंगे अगर आपने वो बेवकूफ़ी किया तो। आपको उसे डिस्टिल्ड वाटर देना है। तो ह्यूमिडिटी में क्या फ़ायदा है? ह्यूमिडिटी स्टीम है, मतलब एक तो समझिए क्या वाटर वेपर है। वाटर वेपर कंटेमिनेटेड नहीं होता है, वो शुद्ध एच टू ओ है, वो ऑलरेडी शुद्ध है। तो वो अगर आप किसी तरीके से डायरेक्ट रिएक्ट कर पाते हैं तो आपको कंटेमिनेशन के बारे में नहीं सोचना है। जैसे कि इनका ये फोम डिज़ाइन है, तो देखिए इसमें नाइट्रोजन प्लस ऑक्सीजन कोई लेना देना नहीं है। और ये सब अगर आपका मान लीजिए ऑक्सीजन डिसॉल्व था पानी में, जो कि होता है गैसेस डिसॉल्व होते हैं, ये अगर गया आपका इलेक्ट्रोलाइजर में, जहाँ पे आप स्प्लिट करना चाह रहे हैं पानी को, वो स्वाहा कर देता है इलेक्ट्रोलाइजर, कोरोड करने लगता है। यहाँ पे आपको कोई टेंशन ही नहीं है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ वही चीज़ रिएक्ट करेगा जो चाहते हैं आप, यानी कि एच टू ओ, बाकी चीज़ आराम से निकल जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। तो यही है idea direct air electrolysis. Physics same है, जैसे आप घर में नॉर्मल इलेक्ट्रोलाइजर बनाते हैं स्कूल में एक्सपेरिमेंट के लिए, सेम वही है, बस आइडिया किसी को लगाया ये फोम का, और ये फोम जो है ट्रिक वाला बात है। और ये आपको समझना पड़ेगा कि इससे जो आउटपुट निकलता है वो लो प्रेशर गैस होता है, यानी कि जो इससे गैसेस निकल रहे हैं उसको आपको मैनेज करना होगा लो प्रेशर में। ऐसा नहीं कि फिफ्टीन पी एस आई का उसे पानी से, नहीं नहीं, बहुत कम प्रेशर का होता है, क्योंकि आप ऑब्वियसली आप स्पंज के साथ कर रहे हैं। और ये स्पंज ही का काम होता है इनपर्मिएबल मेम्ब्रेन के तौर पे बिहेव करना, यानी कि अगर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिक्स हो गया, मतलब आपको समझिए गैस मिल रहा है कि जिसमें हाइड्रोजन ऑक्सीजन दोनों है, वो यूजलेस है। बोलेंगे ऐसा क्यों? हाइड्रोजन को आप एक टैंक में रखते हैं, उसमें सिर्फ एक या दो परसेंट कंटेमिनेशन है ऑक्सीजन का, तो वो गैस स्टोरेज नहीं है, वो बूम स्टोरेज है। थोड़ा सा भी अगर स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी भी पड़ा वो सीधे बूम कर जाएगा। तो समझना बहुत ज़रूरी है कि हाइड्रोजन का स्टोरेज बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि उसे एब्सोल्यूट प्योर रखना पड़ेगा, नहीं तो थोड़ा सा भी कंटेमिनेशन ऑक्सीजन का, आप बोलोगे उसे पूरा रिएक्शन तो नहीं होगा, होने की जरूरत नहीं होगा, बस इतना रिएक्शन कर सकता है कि वो आपको जो कैनिस्टर है वो कैनिस्टर को डैमेज कर देगा, कैनिस्टर में जो प्रेशर वाल्व है उसको डैमेज कर देगा, प्रेशर वाल्व से जो निकलेगा वो क्या है, फ्यूल है। अब बाकी एटमॉस्फेयर बोलता है भाई हम संभाल लेंगे। तो इसीलिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिक्स नहीं होना चाहिए। बहुत सारे इलेक्ट्रोलाइजर डिज़ाइन जो लैब में काम करते हैं उसे कभी यूज़ नहीं किया जाता। कारण वही है कि आप हमेशा ऐसा चाहोगे हाइड्रोजन एक ही तरफ से निकले, ऑक्सीजन एक ही तरफ से निकले, और जो मतलब कंटेमिनेशन है वो प्योर जीरो के आसपास होना चाहिए, नहीं तो बहुत खतरनाक है। आप उस हाइड्रोजन को तुरंत यूज़ करो अगर कंटेमिनेटेड है तो। जैसे कि कई जगह पे ज्वेलरी इंडस्ट्री में पानी से इलेक्ट्रोलाइजर चलाया जाता है, उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एक साथ निकाला जाता है। क्यों? क्योंकि उसको तुरंत जलाते हैं और उससे आप गोल्ड वोल्ड पे काम करते हो, गोल्ड को पिघलाना ही हो गया, क्योंकि एकदम क्लीन फ्लेम रहता है। तो वहाँ पे तुरंत यूज़ करो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसे आप बोलेंगे मैं टैंक में स्टोर कर लूँ, टैंक के जगह पे बूम स्टोर हो रहा है, तो इसीलिए ये मेम्ब्रेन पे काम कर रहा है। अब ये मेम्ब्रेन में क्या है, यही है सारा खेला, यही मेम्ब्रेन पे ही सारा रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो रहा है। टेक्निकली अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं इसे घर में भी नॉर्मल फोम उसके साथ, लेकिन लॉन्ग टर्म चला पाना उसका आ, मतलब कि मॉइस्चर उसमें जाए, मॉइस्चर ही रिएक्ट करे, बाकी कोई चीज़ रिएक्ट ना करे, वही सारा खेला उसी चीज़ पे हो रहा है। कोई कंपनी ओपनली बता नहीं रही कि एग्जैक्टली यहाँ क्या है। ऑस्ट्रेलिया में भी रिसर्च हुआ है, बहुत सारे और यूरोपियन नेशंस में भी रिसर्च हुआ है, लेकिन ट्रिक यही है कि ये फोम जो है रात भर में मॉइस्चर एब्जॉर्ब करता है, दिन में आप इलेक्ट्रिसिटी जो सोलर का इलेक्ट्रिसिटी चला के इससे आप हाइड्रोजन ऑक्सीजन अलग करते हैं, फिर अगले रात को फिर ये सूख जाता है दिन भर में और फिर अगले रात को फिर से एब्जॉर्ब कर लेता है। जैसा आपका डेसिकेंट होता है एकदम उसी तरह का है। एग्जैक्ट क्या है वो ऑब्वियसली मुझे नहीं पता, वो उनका वाइट पेपर में भी नहीं था, वो ऑब्वियसली पेटेंटेड रखना चाह रहे हैं, पेटेंट भी क्या कहें उसको, प्रोप्राइटरी रख रहे हैं अभी। तो देखिए आने वाले टाइम में पता चल जाएगा क्या है। तो अब बात करते हैं जिस कारण से इसका इतना हाइप चल रहा है, वो है Solhyd का, Solhyd पता नहीं क्या बोले इसको। तो ये कंपनी का है कि हम आपको इस तरह का पैनल, आपको खूब जगह पे फोटो देखने को मिलेगा इसका, कि पैनल है आपका, वो हवा चल रहा है, उस ऑक्सीजन बाय प्रोडक्ट निकल रहा है, हाइड्रोजन निकल जा रहा है, और उसे सिर्फ सनलाइट चाहिए और कुछ करना ही नहीं है। कोई इकोसिस्टम नहीं बनाना कि भैया सोलर फार्म बना रहे हैं, फिर सोलर फार्म से आप पानी का सिस्टम बना रहे हैं, फिर पानी का फिल्ट्रेशन बना रहे हैं, फिर फिल्ट्रेशन से आपका जो हाइड्रोजन निकल रहा है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दो अलग अलग सिस्टम, कुछ नहीं सर। जैसे आपका नॉर्मल सोलर पैनल होता है वैसे ही ऑब्वियसली ये थोड़ा मोटा है क्योंकि इसके पीछे ये स्टैक्स दिए हुए हैं, एयर इलेक्ट्रोलाइजर स्टैक दिए हुए हैं। ये स्टैक मतलब आपका एटमॉस्फेयर से पानी निकल रहा है, यानी आपको पानी नहीं फीड करना है और हाइड्रोजन आपका लो प्रेशर में निकल जा रहा है। तो टारगेट यही है कि ये मॉड्यूलर यूनिट है, यानी कि ये यूनिट है जैसे हम लोग का नॉर्मल सोलर पैनल होता है, आप कई सारे जोड़ के चलाते हो, यही करोगे। जैसे आपका स्कूल के ऊपर यही रखा होगा, घर के छत पे यही रखा होगा, और कितना रखेंगे वो आप पे डिपेंड करता है, कितना बड़ा छत है, कितना वो करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं। जैसे नॉर्मल सोलर फार्म बनाते हैं वैसे ये हाइड्रोजन फार्म बनाने का लॉजिक है, ज़्यादा कुछ नहीं है। लेकिन ये समझना बहुत ज़रूरी है कि चूंकि ये एटमॉस्फेयर, एम्बिएंट एटमॉस्फेयर से हाइड्रोजन निकालने की कोशिश कर रहा है, तो इसका जो प्रेशर है वो बहुत कम है। इनका खुद का स्पेक शीट में 300 टू 500 मिली बार्स है, बहुत लो प्रेशर है, यानी बलून भी नहीं फूलेगा, बहुत ज़्यादा लो प्रेशर है, लेकिन काम कर सकते हैं। और ह्यूमिडिटी डिपेंडेंट है, जैसे आप किसी ऐसे जगह पे डाल दिए जहाँ पे बहुत ही कम ह्यूमिडिटी है, ऑब्वियसली नहीं काम करेगा, ह्यूमिडिटी है ही नहीं तो करेगा कहाँ से, आसमान से तो नहीं आ जाएगा। और इसका क्लेम कंपनी ये कर रही है कि पूरा जितना भी इसमें इकोसिस्टम में चीज़ जा रहा है वो पूरी तरह से रिसाइकलेबल है, यानी कि लॉन्ग टर्म में ऐसा नहीं हो कि यही कचरा बन जाए। जैसे कि अभी हमारे पास सबसे बड़ा अननोन जो है रिन्यूएबल्स में वो है कि विंड फार्म का क्या करें, मतलब सोलर का हम लोग ऑलमोस्ट समझ गए, कर नहीं रहे क्योंकि महंगा है, लेकिन जैसे जैसे कॉस्ट बढ़ते रहेगा वो लॉजिकल बन जाएगा। जैसे कि लेड एसिड बैटरी शुरू में रिसाइकिल कर सकते थे, करते नहीं थे, लॉजिकल नहीं था, लेकिन जब पता चला कि लेड कंटेमिनेटिंग है तो हम लोग करने लगे रिसाइकलिंग। तो वैसे समझिए सोलर पैनल के साथ भी वही है कि अभी सोलर पैनल क्या रिसाइकिल कर सकते हैं, technology है, ज़रूरत नहीं है तो नहीं कर रहे हैं। जैसे जैसे वो बढ़ने लगेगा तो वो इकोसिस्टम अपने आप बन जाएगा, भैया अब इसमें प्रॉफिट हो रहा है, अब लोग खुद ब खुद सोलर पैनल रिसाइकिल करेंगे। विंड टर्बाइंस का हम लोग के पास कोई आइडिया ही नहीं, कुछ नहीं है कि क्या करें उसका, वो इतना बड़ा बड़ा जो विंग्स बनते हैं क्या करें उसका, कोई आइडिया नहीं है। तो ये कंपनी शुरू से करेगी रिन्यूएबल्स बनाने का कोई मतलब नहीं रहेगा कि अगर कल को आप ये हेडेक से परेशान हो जाओ कि भैया करें तो करें क्या। तो रिसाइकलिंग पे पूरा क्लेम कर रहे हैं कि हमारा सारा चीज़ रिसाइकिल हो सकता है, कोई भी ऐसा चीज़ नहीं है जो अरे भैया इसका क्या करें। तो ये Solhyd का है और इसी को hydrogen panel, solar hydrogen panel, यही यही कंपनी का आपको यही डिज़ाइन आपको बार बार हर जगह देखने को मिलेगा इस तरह के डायग्राम्स के साथ। तो अब बात करते हैं प्रॉब्लम्स के बारे में। तो Problem यहाँ समझना बहुत ज़रूरी है कि एक कहावत है, devil is in the detail, और ये समझना बहुत ज़रूरी है जब भी कोई भी प्रोजेक्ट में आपको डिटेल नहीं दिखाया जा रहा है क्लियर कट, तो घोटाला है, बहुत अच्छा चांसेस है कि शुद्ध घोटाला है। तो बहुत सारा डिटेल मिसिंग है। और मैंने इस कंपनी को देखा, कंपनी में प्रोफेसर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, टेक्नीशियन हैं, मतलब पहुंचे हुए लोग हैं, लेकिन जो इनका डिटेल इतना हवा महल है वो थोड़ा सा मेरे को खतरनाक लगा कि सर आप लोग के लेवल पे बात नहीं चलता है। आजकल लोग तो डाउट कर रहे हैं कि एमआईटी में कैसे लोग घुस गए हैं, क्योंकि एमआईटी नाम का वजन होता था, तो एमआईटी से जो भी आउटपुट निकलता था पॉलिश होता था, डिटेल के ऊपर डिटेल देते थे कि देखो भैया ये है। फिर बीच में एमआईटी ने हल्ला कर दिया कि वो जो नो मूविंग पार्ट एरोप्लेन था, इस लाइक बताया नहीं कि उससे ओजोन निकलता है। ओजोन एक स्टेरलाइजिंग गैस है, उसे हम लोग हॉस्पिटल में यूज़ करते हैं स्टेरलाइज करने के लिए। वो पॉल्यूटेंट होता है ग्राउंड लेवल पर, उससे आप प्लेन नहीं चला सकते, वो पॉल्यूटेंट है, हमें सीधे ऊपर भेजेगा, सीधे प्लेन में गए सर हवा लग गया तो ऊपर चला गया, क्यों भाई ओजोन था उसमें। तो समझने वाली बात होती है कि उस तरह का डिटेल एमआईटी अगर हटाने लगे तो एमआईटी का नाम पे भरोसा। फिर अभी जैसे एमआईटी का वो टोराइडल प्रॉप के पीछे काफ़ी हल्ला हो रहा है, भैया वो प्रॉप कब का बनाया जा चुका है, उसका फ़ायदा भी है नुकसान भी है। और एमआईटी जैसे जगह पे उसमें मतलब बिना ऑडियो टेस्टिंग का उनके पास कैलिब्रेटेड डेटा सेट होना चाहिए कि एग्जैक्टली ये है, ऐसे हमने कैलिब्रेट किया, ये हमारा डेटा है, कुछ नहीं कर रहे हैं। तो वैसे ही मुझे अब थोड़ा दिखने लगा है कि बहुत सारे मतलब अच्छे लोग जो कि पढ़े लिखे हैं, एजुकेटेड हैं, सही जगह पे गवर्नमेंट फंड्स मिल रहा है, आउटपुट जो इनका आ रहा है कि इट्स लाइक सर डिटेल आपका कहाँ है? मैं समझ सकता हूँ एक बच्चा, अगर मैं किसी बच्चे से पूछ रहा हूँ कि भाई तुम्हारा पावर पावर रिक्वायरमेंट क्या है, तो वो बोल दे बारह वोल्टेज, लाइक भाई वाट में बताओ, बट वो अलग बात होता है। लेकिन आप प्रोफेसर्स हो, आप पहुँचे हुए लोग हो और आपका डिटेल गायब है, ये घोटाला लगने लगता है। तो इसमें सबसे बड़ा घोटाला क्या है कि इनका यील्ड जो है, यानी कि कितना हाइड्रोजन निकलेगा, वो बहुत कम होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि हवा में पानी नहीं होता है। आप लोग इस तरह का कितनी बार मशीन देखे होंगे कि हवा से हम पानी निकाल लेंगे, लेकिन कभी हम लोग इसको इस्तेमाल क्यों नहीं करते? अब बोलिए, अब यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है कि मैं बोलता हूँ ये मशीन है, आप मार्केट में खरीद सकते हैं, लेकिन इस्तेमाल क्यों नहीं करते? बात है कि हवा में उतना पानी ही नहीं होता। क्या इससे कहीं पे आप पानी निकाल सकते हैं? थोड़ा मोड़ा आप इससे कोशिश किए कि एक छोटे से गाँव का ही, मैं बड़ा लोगों को आप हटा दो, सिर्फ गांव का प्यास बुझाने का कोशिश किए, नहाने होने की बात नहीं कर रहा, सिर्फ प्यास बुझाने का, इतना ये बिजली खाएगा और एक दो दिन के बाद आउटपुट भी कम होने लगेगा, क्योंकि एक बार रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो है वो एब्जॉर्ब कर लेगा, तुरंत ह्यूमिडिटी रिचार्ज नहीं हो जाती है। और जहाँ पे बोलेंगे वहाँ ह्यूमिडिटी बहुत है, वहाँ बारिश होने वाली है, तो समझने वाली है। इस तरह का लॉजिक हम लोग कई साल से बना चुके हैं। technology हमें पता था, लेकिन बार बार आउटकम यही होता है कि ये वहीं पे काम करता है जहाँ ह्यूमिडिटी है, जहाँ पे ह्यूमिडिटी है चांसेस है वहाँ रेन भी होता रहता है। तो इसीलिए ये सब उतना प्रैक्टिकल नहीं होता। गुड एक्सपेरिमेंट है, ट्राई करना चाहते करने कर लीजिए, लेकिन रियल वर्ल्ड में ये सब काम नहीं करता है। हम लोग बना के मतलब कहीं ऑलमोस्ट पचास साल का रिसर्च डेटा है कि भैया ट्राई करने का आप कर सकते हो, फिजिक्स मना नहीं कर रहा है, बस एनर्जी कॉस्ट बोल रहा है कि क्या कर रहे हो भैया, समुंदर से पाइपलाइन लाओ, उसको डीसैलिनेट करो, वो पानी बेचो, सस्ता पड़ेगा। इतना ज़्यादा ये सब वेस्टफुल होता है, इसीलिए ये सबसे नहीं हम लोग चलाते कि सिविलाइजेशन को, technology आदम जवान की है। तो वही समझिए कि आपका पैनल को भी वही समस्या होगा कि पानी कहाँ है। और मैंने हाइड्रोजन का जो बनाया था कि हाइड्रोजन पे इतने जो कर्स है, जो उसका साइड इफेक्ट है कि भैया पानी को सब लोग ऐसे हटा दे कि हम पूरा देश को हाइड्रोजन चाहिए। सर वन टू वन भी अगर मैं पोर्ट कर देता हूँ कि इतना लीटर आपको डीजल चाहिए, उतना लीटर मैं लिक्विड हाइड्रोजन देता हूँ, पानी नहीं है उतना देश में कि, और किसी भी देश में, ऐसा नहीं कि सिर्फ इंडिया में दिक्कत है, कोई भी ऐसा देश नहीं है जहाँ पे पॉपुलेशन है और वहाँ पानी का समस्या नहीं है। तो पानी आप कहाँ से ला रहे हो? तो वही समझिए, हवा में उतना पानी होता नहीं है, मॉइस्चर बोले ना बहुत ज़्यादा होगा तो वहाँ बारिश हो जाएगी, और जहाँ पे नहीं है वहाँ पे सही में नहीं है। और दूसरी बात, अगर मान लीजिए आपको पानी मिल भी जाता है ना, तो पानी के अंदर हाइड्रोजन नहीं होता उतना। ये सुनने में थोड़ा सा ऑड लग सकता है कि एच टू ओ, एच टू है मतलब दो ठो हाइड्रोजन एटम है, लेकिन लोग थोड़ा भूल जाते हैं कि पीरियोडिक टेबल कैसा दिखता है। हाइड्रोजन सबसे हल्का चीज़ है, ऑक्सीजन बहुत भारी चीज़ है। कितना भारी चीज़ है? अगर मैं आपको एक टन मास में, मैं एकदम क्लियर कर दूं, यूनिट में कंफ्यूजन ना ले, क्योंकि बहुत लोग मूर्ख बन जाते हैं इसमें। जैसे मैंने एक ठो यूट्यूबर का ही देखा जो इसके बारे में, अरे इससे पाँच सौ लीटर हाइड्रोजन निकलेगा। सर पाँच सौ लीटर हाइड्रोजन का कोई मतलब नहीं जब तक आप उसे नहीं बताते किस टेम्परेचर पे और किस प्रेशर पे है, या सीधे सीधे बताइए कितना किलोग्राम मिल रहा है। उस जगह पे मास में आपको बात करना पड़ेगा।
तो अगर मैं आपको एक टन पानी देता हूँ कि भैया ये हवा से आपको मैंने निचोड़ के, मतलब इसे चला के एक टन वाटर दे दिया, तो उसमें कितना हाइड्रोजन होता है? इलेवन परसेंट। अब वो केमिकल लेवल पर बता रहा हूँ, उतना आप निकाल नहीं पाओगे, दस परसेंट भी निकालो तो बड़ी बात होगी। तो रियलिस्टिकली समझ लीजिए कि एक टन का सिर्फ दस परसेंट मिलता है। तो वही सर, पहले ह्यूमिडिटी उतनी होती नहीं है, उस ह्यूमिडिटी में जितनी पानी आपको निकल भी जाएगा उतने पानी में हाइड्रोजन सिर्फ दस परसेंट होगा, तो आउटपुट जो है आपका बहुत कम आएगा। वो आप फिजिक्स का लॉ नहीं तोड़ सकते। मतलब आपको कुछ ऐसे जगह पे जैसे ट्रॉपिकल रेन होती है ना, जहाँ पे बारिश होने वाला उससे पहले जो एकदम उमस जैसा होता है ना, आप लोग को अ, मम्मी लोग बोलते हो ना कि जैसे उमस का मौसम हो गया है, उमस का मौसम हो रहा है और बारिश होती है उसके बाद, वो जगह पे आपको बस कुछ देर के लिए मिलेगा, वो भी लॉन्ग टर्म नहीं मिलने वाला, साल भर तो छोड़ ही दीजिए। और जहाँ पानी निकाल लोगे, यार पानी मिल रहा है सर, पानी में तो हाइड्रोजन होता ही नहीं है ज़्यादा। आप मोल पढ़े हैं ना स्कूल में, लगाइए मोल का मैथमेटिक्स लगाइए, कितना परसेंटेज होता है, इलेवन परसेंट आएगा। तो वही समझिए। और रहा बात कि इसके बाद जो आउटपुट निकला उसको आपको फिर से एनर्जी खर्च करना है, आपको उसे कंप्रेस करना है, स्टोर करना है। यहाँ पे एक ट्रिक आप कर सकते हो कि मेटल हाइड्राइड्स यूज़ कर सकते हो। ये कंपनी जो मैंने सोलो, Solhyd, Solhyd करके जो कंपनी है वो क्लेम कर रही है कि इनके स्टोरेज का इनका दिमाग नहीं है, मतलब ये नहीं बता रहा कि स्टोर कैसे करना है, वो आप अपना लॉजिक लगाइए। तो आप क्या कर सकते हो, तो सबसे नॉर्मल सामान्य यूज़ है कि उसे कंप्रे-, अ, कंप्रेसर में डालो, एक टैंक में डालो, टैंक मतलब लो प्रेशर टैंक होगा, एक हाई प्रेशर टैंक होगा, और लो प्रेशर टैंक जब फुल हो जाएगा तो कंप्रेसर चलेगा थोड़ा देर के लिए, फिर से हाई प्रेशर में फीड कर देगा। ऐसा कर करके आप साइकिल कर सकते हो। लेकिन वो मतलब कंप्रेसर बहुत बिजली खाता है। और दूसरी बात कि मतलब घर में उस तरह का चीज़ रखना थोड़ा खतरनाक साबित हो सकता है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप मेटल हाइलाइट्स यूज़ कर सकते हैं। इसमें फ़ायदा होगा कि सबसे ज़्यादा कैपेसिटी मिलती है, अ, लेकिन भारी बहुत होता है। जैसे कि लेड एसिड बैटरी का दाम इतना ज़्यादा क्यों है, मतलब आप घर में जो इन्वर्टर में बैटरी लगाते हैं वो सब इतना महंगा क्यों आता है? technology महंगी नहीं है, वजन ज़्यादा है, यानी शिपिंग में लुट जाते हैं। तो मेटल हाइड्राइड्स के टैंक्स बनाना जिसमें आपको काफ़ी हाइड्रोजन स्टोर कर सके, बच्चों को खेलने का चीज़ है। वो टैंक शिफ्ट करने में आप लुट जाइएगा। टैंक बहुत भारी होता है क्योंकि उसका बाय मास टेन परसेंट होता है। वहाँ पे भी वही टेन परसेंट घूम फिर के आ जाता है कि आप सौ किलो का मेटल हाइड्राइड पाउडर लेते हैं तो उसमें दस किलो हाइड्रोजन स्टोर कर सकते हैं, जो कि काफ़ी है। दस किलो हाइड्रोजन, किलोग्राम में अगर बात कर रहे हैं हाइड्रोजन बम बम है, बस लीटर में यूजलेस है। तो इसीलिए बोल रहा है मास और वॉल्यूम को दोनों को एकदम हमेशा दिमाग में रखिए, नहीं तो पीरियोडिक टेबल आप कंफ्यूज कर जाएंगे कि भैया हाइड्रोजन है, अ, किलोग्राम में बहुत पावर है सर, निकलता तो है नहीं आपका उतना। इसीलिए बोला पानी का मास देखिए, पानी के मास में है ही नहीं सर। वही आता है कि मेटल हाइड्राइड में आप रख सकते हैं। ये एक ऑप्शन मैं देख सकता हूँ कि कंपनीज की देखिए भैया हमारा मेटल हाइलाइट का टैंक है, इसमें हाइड्रोजन लो प्रेशर में जाता है और हाईलाइट को जब आप गर्म करेंगे तो हाई प्रेशर में हाइड्रोजन निकाल देगा, ये बेस्ट है। आ, तो इस कंपनी के खुद के वेबसाइट को छानने के बाद इन्होंने कहा है कि थाउजेंड स्क्वायर मीटर अगर आपको देते हैं तो ये दो से चार टन हाइड्रोजन आपको दे सकते हैं। ये इस कंपनी का ऑप्टिमम डेटा है। अब इसको कंपेयर करते हैं, मैं आपको वन थाउजेंड स्क्वायर मीटर का दे देता हूँ कि भैया ये जगह है, इसमें सोलर फार्म लगाओ, नॉर्मल सोलर फार्म, कितना उसे एनर्जी मिलेगा?
285,000 के यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी मिलेगा, यानी कि दो लाख eighty five thousand unit of electricity मिल जाएगा आपको। वो इससे 2-4 टन से बहुत ज़्यादा है, बहुत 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 ज़्यादा है। तो यही समझिए कि आप उतना सोलर फार्म का खर्चा दे ही रहे हो और आप पानी निकाल रहे हो एटमॉस्फेयर से, जो कि उतना होता नहीं है, और जैसे जैसे चलाते जाओगे एटमॉस्फेयर की उस जगह की, उस लोकेशन की रिलेटिव ह्यूमिडिटी घटते जाएगी। आपको फिर वहाँ पे फ़ैन लगाना पड़ेगा, बड़ा बड़ा फ़ैन, ताकि अगल बगल का ह्यूमिडिटी चूसना शुरू करें। और बोल रहे हैं कि ह्यूमिडिटी जिस जगह पे बहुत होता है वहाँ पे बारिश बहुत होता है। बारिश होता है तो इसका मतलब क्या है, सनलाइट नहीं है उतना, यानी कि बारिश हो रहा है, बादल हो रहा है, तो ऑब्वियसली सोलर पैनल आपका काम नहीं करेगा। तो वही समझिए, रियलिस्टिकली 2 से 4 टन सुनने में बहुत ज़्यादा लगता है, है नहीं उसको कंपेयर टू 285 के यूनिट। इससे ज़्यादा भी कुछ कुछ सोलर फार्म को मिलता है, इससे कम भी कुछ कुछ को मिलता है, लेकिन एवरेज ही देखें तो हर मामले में बिजली ज़्यादा मिल रहा है। और इनका क्लेम है कि ये कोई भी नॉन प्रेशस मेटल इस्तेमाल, अ, सारे नॉन प्रेशस मेटल इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कोई भी ऐसा चीज़ नहीं जो महंगा हो। जैसे कि, अ, फ्यूल सेल में सबसे बड़ा दिक्कत यह था कि फ्यूल सेल खासतौर पे इलेक्ट्रोलाइजर में जिसको ऐसा बनाया जैसे जो लंबा चले, महंगे महंगे चीज़ यूज़ करने पड़ जाते हैं। जैसे कि आपका प्लैटिनम ग्रुप मेटल यूज़ हो जाता है ताकि वो करोड़ ना हो। काफ़ी कंपनी यूज़ करती है, काफ़ी कंपनी नहीं भी करती है, लेकिन वो एक ऑप्शन है कि आप प्लैटिनम लगा दो ताकि वो तुरंत टिके रहे। तो इनका है कि हमारे में कोई भी प्रेशस मेटल नहीं है, ठीक है, ये कह रहे हैं हमारा नॉन प्रेशस मटेरियल है, ठीक है, लेकिन क्या है, मतलब नॉन प्रेशस का कोई मतलब नहीं है, तो पीरियोडिक टेबल हो गया, क्या है उसमें, कौन सा, कौन सा मेटल ग्रुप आप यूज़ करें या कौन सा प्लास्टिक्स है। क्योंकि कहने को देखिए सिलिकॉन भी एक नॉन प्रेशस एलिमेंट है, फ्री है, मार्केट में मिलता है, बीच पे मिलता है, लेकिन उस सिलिकॉन को जब आपको बना के उससे आपको सोलर सेल बनाना होता है, उसका दाम बहुत बढ़ चढ़ जाता है ना। बात वही समझिए कि एलिमेंट को कहना कि हम नॉन प्रेशस एलिमेंट यूज़ करें, उसका कोई मतलब नहीं है। आप उसे कर क्या रहे हो। जैसे ये बोलते हैं ना, सिलिकॉन रेत से बनता है, बालू से बनता है, बालू की कोई कमी नहीं है, लेकिन सिलिकॉन इंगेट का दाम देखिएगा तो हिल जाइएगा, वही वाला बात हो जाता है। और कोई डिटेल नहीं है कि एक्चुअली यूटिलाइज कैसे करेंगे, क्योंकि जो मिली बार्स में बता रहे हैं उस मिली बार्स में आप क्या करोगे एक्चुअली। फ्यूल सेल बहुत एनर्जी वेस्ट करता है कि आप उसको ले लिए, फिर हम उसे आप दोबारा चलाएंगे मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी निकालने के लिए, बहुत एनर्जी वेस्ट हो जाएगा। 60% तो ऐसे ही वेस्ट हो जाएगा, मतलब 40% वेस्ट हो जाएगा, 60% यूज़ कर पाओगे। सीधे ही इलेक्ट्रिसिटी के तौर पे यूज़ करो, ज़्यादा फायदेमंद होगा। तो वही बोल रहे हैं कि जब इंजीनियर्स, साइंटिस्ट इस तरह से डिटेल हटाने लगते हैं ना, तो मुझे वो फिर से आने लगता है सोलर रोडवे वाला हुलुलुलु, हाइपर लूप वाला हुलुलुलु आने लगता है। मेरे दिमाग में रेड अलर्ट आ जाता है कि भैया आपको पता होना चाहिए डिटेल, आप क्यों नहीं दे रहे हो। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Solar hydrogen panel के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलो कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।